BIKASH GADGETS का और एक नया वीडियो में आप लोगों को स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को D-Link का एक राउटर कॉन्फ़िगर करके दिखाऊंगा, जिसका मॉडल नंबर है DIR1950। ये राउटर बहुत सारे लोग खरीदते हैं और इसको काफ़ी सारा बार कॉन्फ़िगर करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम आते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कैसे आप लोग बहुत ईजी में आपका जो राउटर है कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। पहले आपको क्या करना है, इस राउटर में आपको जो इंटरनेट प्रोवाइडर है उस इंटरनेट प्रोवाइडर से ओ एन यू नहीं तो इथरनेट केबल से इधर आपको इंटरनेट कनेक्शन दे देना है। इधर देखिए इंटरनेट कनेक्शन दे देना है इथरनेट पोर्ट पे। मेरे, मेरे पास इधर ओ एन यू है, मैं ओ एन यू से हमने इधर इथरनेट लगाया है। इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, आपका लैपटॉप और मोबाइल पे, आप लोग लैपटॉप में कर सकते हैं तो करिए, नहीं तो मोबाइल पे कर सकते हैं तो कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। लैपटॉप में करने के लिए क्या करना पड़ेगा, लैपटॉप और मोबाइल पे सेम ही करना पड़ेगा। आपका वाईफाई को ऑन करना पड़ेगा। वाईफाई को ऑन करने के बाद देखिए ये ऑप्शन आ जाएगा D-Link E30C, इस तरफ का एक, अ, आपको सिग्नल मिलेगा। ये है हमारा जो राउटर है D-Link का, इस राउटर का सिग्नल। इसको आपको कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के लिए किस तरह क्या पासवर्ड है, पासवर्ड मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। राउटर के पीछे में लिखा रहते हैं, सभी राउटर का पीछे में लिखा रहते हैं। ये देखिए वाईफाई पासवर्ड करके लिखा हुआ है। ये देखिए वाईफाई पासवर्ड, देखिए वाईफाई पासवर्ड, ये देख रहे हैं WiFi password H V X U R two five zero four seven, ये है वाईफाई का पासवर्ड। इस पासवर्ड दे के आपको इधर कनेक्ट करवाना है। तो देखिए मैंने पहले से इस पासवर्ड को दे के कनेक्ट किया थे, तो अभी मैं आप लोगों को बस कनेक्ट में क्लिक करूंगा तो ये कनेक्ट हो जाएगा। कुछ टाइम हम वेट कर लेते हैं, कुछ टाइम आप हमको वेट करना पड़ेगा, ये जितना टाइम तक कनेक्ट नहीं हो रहा है। देखिए कनेक्ट हो चुका है। अभी आपको क्या करना है, आपको आपका ब्राउज़र में चले जाना है। काफ़ी सारा बार कनेक्ट नहीं होता है, कुछ दिक्कत वाली बात होता है, मैं आप लोग को बता देता हूँ। दिक्कत जो होता है, अपना जो इथरनेट जो केबल है, जो ये जो इथरनेट केबल है ना, उसकी वजह से कनेक्ट नहीं होता है। तो इसको आपको खोल दीजिए, खोल देने के बाद इसको कनेक्ट करवाइए, कनेक्ट करवाइए, कनेक्ट करने के बाद इसको फिर से लगा दीजिए, कनेक्ट करने के बाद फिर से लगाइए, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, एक मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ, एक इधर आपको ब्राउज़र ओपन करना है, आपका फ़ोन में नहीं तो पीसी में। वाईफाई सिग्नल से कनेक्ट होने के बाद आपका फ़ोन में नहीं तो पीसी में से ओपन करना है ब्राउज़र। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको इधर सर्च कर लेना है one ninety two dot one sixty eight dot zero dot one, सिर्फ यही सर्च कर लेना है। ये देखिए इसको आपको सर्च कर लेना है। ये है D-Link का एडमिन पैनल, जो एडमिन पैनल में ओपन होगा और इधर आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो चलिए मैं इधर सर्च कर लेता हूँ। ये देखिए इधर एडमिन पैनल आ चुका है। इसके बाद देखिए जब आप कॉन्फ़िगर करने जाएंगे इस तरह आपका टर्म्स एंड कंडीशन इधर दिखाते हैं। इधर आपको एग्री पे क्लिक करना है। एग्री पे क्लिक करने के बाद इधर देखिए राउटर मोड में आपको क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद I understand next पे क्लिक करना है। इसके बाद आप ध्यान में दीजिए ये जो इंटरनेट कनेक्शन अभी चाह रहे हैं तो आपको अभी अपने अभी तक भी इसमें ये जो कैट सिक्स केबल से कनेक्ट नहीं करवाए थे तो कनेक्ट जरूर करवा लीजिए। अभी अभी नहीं कनेक्ट करेंगे तो ये कॉन्फ़िगर नहीं होगा। तो चलिए मैं कनेक्ट तो करके रखा था, एक बार लगा देता हूँ ठीक ठाक से। तो चलिए मैंने कनेक्ट कर दिया है। अभी ऑटो डिटेक्ट पे क्लिक है, तो हमारा ऑटो डिटेक्ट पे क्लिक है। तो नेक्स्ट के में क्लिक करते हैं, ये ऑटो डिटेक्ट कर पाते हैं कि नहीं देख लेते हैं, नहीं तो हम लोग आईपी इधर डालेंगे। आप लोग ऑटो डिटेक्ट पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक आईपी ले सकता है। झंझट का काम, बहुत झंझट होता है वो काम, तो ये ऑटोमेटिक ले लेगा तो बहुत बढ़िया होता है। तो थोड़ा सा टाइम आपको वेट करना पड़ेगा। देखिए ये जो है आईपी इन्होंने नहीं ले पाया है, ठीक है, ऑटो डिटेक्ट पे नहीं हो रहा है। तो आपको क्या करना है, आपका जो आईपी है वो एंटर करना है। कौन सा आईपी है वो आपको देखना पड़ेगा, डोमेस्टिक ना स्टैटिक कौन सा आईडी है वो आपको देखना पड़ेगा, नहीं तो यूजर आईडी पासवर्ड रहते हैं कुछ कुछ का। तो चलिए मैं इधर स्टैटिक आईपी हमारे पास है तो मैं स्टैटिक में क्लिक करके नेक्स्ट करता हूँ। इधर देखिए एक आईपी आपको दिया जाता है, आपका ऑपरेटर के पास जो इंटरनेट प्रोवाइडर होता है वो उसके पास एक आईपी दिया जाता है। वो आईपी इधर एंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना पड़ता है। तो चलिए मैं आपको ये बता देता हूँ, ये जो पूरा जो देख रहे हैं ना, ये पूरा आईपी इधर आपका लिखा रहेगा। आपका जो केबल ऑपरेटर है जो आपको इंटरनेट प्रोवाइड किया है पूरा आपको ये दे देगा। आप इसका फोटो भेज दीजिए, वो लिख के लिख के बता देगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं इसको फिल करके उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों इसके बाद देखिए आईपी डालने के बाद आ, आपका वाईफाई का नेम, मतलब जो नाम आपको दिखाएगा, कोई भी जो राजू नेटवर्क, नहीं तो बहुत सारे लोग दुकान का नाम लेकर रखते हैं, जो वाईफाई का नाम दिखाएगा वो आपको इधर डाल देना है। इसके बाद वाईफाई का पासवर्ड, जो पासवर्ड देखिए आपका वाईफाई यूज कर सकते हैं, वो पासवर्ड आपको इधर एंटर करना है। तो चलिए मैं इधर दे के नेक्स्ट करके आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों इसके बाद जो आते हैं डिवाइस एडमिन पासवर्ड, मतलब आप कभी भी टाइम किसी भी टाइम अपना पासवर्ड, मतलब आपका राउटर को कॉन्फ़िगर करने के लिए वेबसाइट में जब आएंगे तब आपको एक पासवर्ड पूछा जाएगा, वही पासवर्ड अभी इधर आपको देना पड़ेगा। जब आप वही पासवर्ड देंगे तब आप राउटर को फिर से अगेन कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो चलिए इधर पासवर्ड दे देते हैं। देखिए दोस्तों इसके बाद आपका टाइम जोन आ रहा है, तो टाइम जोन आपको दे देना है। इसके बाद नेक्स्ट वाला ऑप्शन में क्लिक करना है। इसके बाद देखिए आ, ये जो है अपडेटेड चाह रहा है, ये जो है डिवाइस ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाते हैं डाटा, तो ये आप इधर रख सकते हैं, नहीं तो आप मैनेज करके भी कर सकते हैं अपडेट। तो चलिए मैं ऑटोमेटिक में क्लिक करके नेक्स्ट करूँगा। इसके बाद जो आपका जो पूरा पासवर्ड है ये इधर दिखाते हैं, आपको ये स्क्रीनशॉट मार के रख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। इसके बाद देखिए दोस्तों आपका जो राउटर है कॉन्फ़िगर होगा, आईपी सही से डाले हैं तो होगा। इसके बाद वेट करने के लिए बोल रहा है, तो कुछ टाइम हम वेट कर लेते हैं। इधर जो टाइमिंग दिखा रहा है वो टाइमिंग के अनुसार ये वेट करना पड़ेगा। ये सब कुछ क्रिएट कर रहा है अभी। अभी देखिए ये दिखा रहा है new setting have been saved. Okay पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। अभी देखिए अभी जो है आपका जो राउटर है पूरा कॉन्फ़िगर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अभी इस राउटर का जो नेम है वो चेंज हो चुका है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये देखिए ये आ चुका है, देख पा रहे हैं। ये देखिए मैंने एस पी एस पी करके एक नाम दिया था तो इसलिए वो नाम आ चुका है। तो अभी तो कनेक्ट नहीं है, ये डिसकनेक्ट हो चुका है नया से, तो इसको फिर से कनेक्ट करना पड़ेगा। कनेक्ट करने के लिए पासवर्ड देना पड़ेगा, उसके बाद एडमिन पैनल आएगा। पासवर्ड हमने डाल दिए हैं, अभी देख लेते हैं कनेक्ट होता है कि नहीं। देखिए ये सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। अभी एक बार इस ब्राउज़र को हम लोग कर लेंगे सर्चिंग। देखिए इधर एडमिन पैनल आ चुका है। डिवाइस का जो एडमिन पैनल का पासवर्ड था मैंने आपको बताया था देने के लिए, वही वाला पासवर्ड आपको इधर एंटर करना है। पासवर्ड देने के बाद जब आप एंटर करेंगे, इधर देखिए आपका जो है आपका इधर पूरा सिस्टम आ जाएगा। आप इधर से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कौन डेटा यूज कर रहे हैं, कौन क्या कर रहे हैं, पूरा चीज़ आप इधर देख सकते हैं। इधर सेटिंग में जाके आप इंटरनेट पे जा सकते हैं। इंटरनेट पे जाने के बाद आपका आईपी चेक कर सकते हैं। इसके बाद इसको नेवर करते हैं। मैनेजमेंट में जाने के बाद आप इधर बहुत सारा कुछ चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरफ से आपने अपना जो राउटर है इस राउटर को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। और हमारा चैनल बहुत छोटा है, आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।